नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 34 इयर्स है और ये काफ़ी बढ़िया पाम है। पहली दृष्टि में देखें तो यहाँ पर एक धनुषाकार बन रहा है, तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जो जीवन में अपॉर्चुनिटी आती है उसको बहुत अच्छी तरह से ग्रैब कर पाता है। दूसरा पाम के मुकाबले ये उंगलियां छोटी है। अब ये है सरकारी मुलाजिम, पर ये उंगलियां शो करती है कि कोई ना कोई व्यवसाय ऐसा करेंगे जिनके हाथ के नीचे बहुत ज़्यादा लोग काम करेंगे, क्योंकि ये बहुत फास्ट निर्णय ले, लेने पर मजबूर करती है व्यक्ति को और इनके हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या बढ़ती जाती है। या तो ये जहाँ पर भी जॉब भी करेंगे वहाँ पर भी इनके हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या बढ़ती जाएगी। दूसरी चीज़ देखें तो ये पाम स्क्वेरिश है, तो व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को अच्छा खासा सक्सेसफुल करता है। अंगूठा नुकीला है और बड़ा भी है, तो व्यक्ति जिद्द से कोई भी कार्य पूरा करता है, यानी व्यक्ति में कार्य के प्रति काफी अच्छी जिद्द होती है। सेकेंड फैलेंज भी एवरेज में है, तो तथ्यों के साथ, लॉजिक के साथ अपनी बात बता सकते हैं। हाँ, ये थोड़ा सा भी छोटा होता है तो व्यक्ति लॉजिक के साथ अपनी बात बता नहीं पाता। कोन भी बना हुआ है तो जीवन में स्पीड भी होती है। फर्स्ट उंगली थोड़ी सी बैंड हो रही है और सूर्य की उंगली से बड़ी है, कहीं ना कहीं थोड़ी सी बड़ी लग रही है। तो धार्मिक भावना प्लस ईगो के प्रॉब्लम इनको डिस्टर्ब करते हैं। ये ईगो के प्रॉब्लम ऐसे रहते हैं कि व्यक्ति किसी को बोल पाया, अगर किसी ने कोई बात बोल दी, उसको बोल पाया तो तो ठीक है, अगर नहीं बोल पाया तो व्यक्ति अंदर ही अंदर घुटते रहता है और ये जीवन भर परेशानी देती है। व्यक्ति पर्सनल लेवल पर ये काफी हर्ट होते हैं ईगो के कारण। छोटी उंगली थोड़ी सी छोटी रह रही है तो 15-20% जो मैं पॉइंट गिना रहा हूं उसमें ये थोड़े से कमजोर होंगे, 20 से बीस एक प्रतिशत के आसपास। डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, उसमें कहीं ना कहीं ये कमज़ोर साबित होते हैं जब ये उंगली छोटी होती है। ये पैसा कमाने में आपको डिस्टर्ब नहीं करती। बुध पर्वत काफ़ी अच्छा और उस पर खड़ी लाइन भी है, पर बहुत ज़्यादा नहीं है, पर इतना अच्छा बुध पर्वत, व्यक्ति की वाणी अच्छी होती है, प्लस दिखने में व्यक्ति सुंदर होता है और व्यापार और वाणिज्य की समझ काफ़ी अच्छी होती है और विज्ञान की भी समझ होती है व्यक्ति में।
इनके सूर्य पर्वत पर कोई स्ट्रॉन्ग साइन नहीं है, केवल एक हल्की सी रेखा है और इस रेखा के द्वारा मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी हल्की रेखा से बन रही है। ये एक प्लस पॉइंट है। तो व्यक्ति जीवन में प्रॉपर्टियां एक से अधिक बनाता है। बहुत हल्की रेखाओं से ये साइन बन रहे, हो सकता है इंक लगाने के बाद ये पता चले कि ये लाइन है। और यहाँ पर हल्की रेखा बन रही है विद्या रेखा, तो व्यक्ति को बेसिक ज्ञान अच्छा खासा होता है और बेसिक ज्ञान के भरोसे व्यक्ति जीवन में आगे बढ़ता है और लोग पूछ पूछ कर काम करते हैं। इनके शनि पर्वत को देखें तो दो रेखाएं हैं। ये एक रेखा गई गुरु पर्वत की ओर, तो ये सरकारी मुलाजिम है, और एक रेखा जा रही है विदेश की तरफ, यानी विदेश से धन आय की ओर। यानी इनके जीवन में कभी ना कभी किसी मोड़ पर ये विदेश सेटल हो जाएंगे, क्योंकि इनकी चंद्र पर्वत भी अच्छा है और इनकी जीवन रेखा भी इस तरह से चंद्र पर्वत पर जा रही है। ये हंड्रेड परसेंट कभी ना कभी ये विदेश सरकारी जॉब छोड़कर विदेश चले जाएंगे, क्योंकि संकेत इसी तरह के इनके जीवन में मिल रहे। ये पूरी रेखा यहाँ पर मिल गई और ये मिलकर ये इनकी जीवन रेखा बन गई और ये कंप्लीट चंद्र पर्वत को टच कर रही है। सेम इनकी फेट लाइन पूरी इस तरह से विदेश की तरफ जा रही है। तो जीवन के किसी न किसी मोड़ पर ये विदेश में सेटल हो जाएंगे। और कंटिन्यू लाइन है तो ये छप्पन के बाद सामाजिक और धार्मिक क्षेत्र में पैसा खर्च करेंगे अपने ओर से, दिल से। गुरु पर्वत काफी अच्छा है, पर यहां से भी उभार है और यहां से भी उभार है। तो जनरली देखा जाता है जब थोड़ा सा भी यहां उभार हो तो पति पत्नी के बीच में वाद विवाद तो रहता ही है और पारिवारिक समस्याएं भी व्यक्ति को डिस्टर्ब करती है जब इस तरह का जुपिटर माउंट हो। पर है जुपिटर माउंट अच्छा तो व्यक्ति अपने कार्य का विस्तार अच्छा खासा कर पाता है। थोड़ा सा खाने का शौकीन भी होता है, पर कार्य का विस्तार अच्छा खासा करता है। पर ये जो उभार है ये व्यक्ति को पति पत्नी के बीच में मतभेद प्लस पारिवारिक मतभेद की ओर इशारा जा रहा है इस तरह के गुरु पर्वत पर। और यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइनें चल रही है, ये लाइनें व्यक्ति को मल्टीपल इनकम शो कर रही है। जीवन में मल्टीपल इनकम है व्यक्ति के जीवन में होती है।
और थोड़े से समाज सेवी टाइप के लोग भी होते हैं। जहाँ यहाँ पर दो से तीन लाइनें हो तो व्यक्ति थोड़ा सा समाज सेवी भी बनता है। तीन लाइनें हो, चार लाइनें हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समाज सेवी बनता है, पर दो लाइनों में भी समाज सेवी तो बनता ही आदमी। और यहाँ पर देखें तो एक खड़ी लाइन भी चल रही है, व्यक्ति निरंतर प्रगति करता है। मंगल क्षेत्र काफ़ी अच्छा है। इस तरह का मंगल क्षेत्र व्यक्ति को शारीरिक ऊर्जा अच्छी देता है, शरीर में इनके ऊर्जा काफ़ी अधिक रहती है। और अगर ये अंगूठे के द्वारा उभार नहीं होगा तो बचपन के समय में, यानी टीनेज में या उससे थोड़ा सा और ऊपर तक, व्यक्ति अपशब्दों का भी प्रयोग करता है, पर शारीरिक ऊर्जा काफ़ी अच्छी रहती है। भारी मंगल भी एकदम क्लीन एंड नीट है। ये पाम बहुत अच्छा है, पर ईश्वर ने आधा अधूरा काम किया हुआ है। अगर ये पूरा करते तो ये बहुत अच्छा पाम साबित होता था। मैं उस पर भी आऊँगा, ये ईश्वर ने क्या गलती रखी है इस पाम में। भारी मंगल जब अच्छा रहता है तो व्यक्ति साहसिक होता है, हिम्मत से काम लेता है, प्लस जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है। दूसरी चीज, संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है, और इस पाम में ऐसा कोई मेजर संकट मुझे दिख नहीं रहा है। चंद्र पर्वत बहुत ही अच्छा है। इस तरह का चंद्र पर्वत, इनको पानी बहुत अच्छा लगता होगा, दूध से बनी वस्तुएं बहुत अच्छी लगती होगी और नई नई चीजें करने का इनका बहुत मजा आता होगा इनको। ये लोग जो वस्तुएं खरीद के लाते वो वैल्यू फॉर मनी होती है, सोच रिफाइंड होती है, निर्णय शक्ति ऐसे लोगों की बहुत अच्छी होती है। और ये विदेश से संबंध लाता ही है व्यक्ति का, और इनके पूरे संकेत है, क्योंकि जैसे वीडियो की शुरुआत में बताया, इनकी जीवन रेखा पूरी चंद्र पर्वत पर जा रही है। ये बहुत कम समय में ये विदेश में सेटल हो जाएंगे। और इस पाम में देखे जो ईश्वर ने गलती रखी वो बताता हूं। एक बुध रेखा यहां से निकली, ये काफी बड़ी बुध रेखा है, और इसके द्वारा एक और बुध रेखा है, पर ये सेकेंडरी लाइन है और ये मनी ट्रायंगल बन रहा है। अब गलती क्या रखी, ये बुध रेखा ये अगर स्ट्रांग होती, ये जैसी माइंड लाइन और हृदय रेखा के जैसी स्ट्रांग होती, तो आज ये बहुत बड़े रिच पर्सन बनते थे, बहुत बड़े रिच पर्सन। पर ये बुध रेखा बहुत लाइट है, बहुत लाइट। तो व्यक्ति के पास इनकम आती है पर खर्च के पैमाने बहुत बढ़ जाते हैं जब आपकी ये लाइन लाइट होती है। ये बहुत बड़ा प्रश्न सताता है व्यक्ति को, और ये पाम भी इसी प्रश्न के कारण आया।
कि व्यक्ति इनकम ज़्यादा है और खर्च का पैमाना भी ज़्यादा है। तो मैंने एक दो टोटके तो इनको पहले ही बता दिए, एक दो उपाय तो हो सकता है वो करने पर इनके जीवन में परिवर्तन आए। ये जो रेखा, ये ईश्वर ने अगर डार्क दे दी होती तो ये आसपास के 20 गांवों में बड़े व्यक्ति के रूप में, यानी अमीर व्यक्ति के रूप में ये गिने जाते। पर फिर भी इस तरह की भी रेखा जिंदगी के एंड तक अच्छे खासे समृद्ध बनकर बाहर निकलेंगे। पर जो 100 परसेंट फल मिलने वाला है वो केवल 10 प्रतिशत मिलता है। अगर ये कंप्लीट हो जाए तो व्यक्ति को 100 परसेंट फल मिलता है, क्योंकि इतनी अच्छी रेखा है इनके हाथ में सारी। अब चलते शुक्र पर्वत पर। शुक्र पर्वत पर पहले ही ध्यान गया इस तो मोल पर। ये अगर दाग नहीं होगा, मोल होगा, तो जीवन में एक बार तो स्त्री वर्ग से इनको अपमान का सामना करना पड़ेगा। एक ही बार जीवन में एक बार सामना करना पड़ता है बस, इस मोल के कारण। और दूसरा माइनस पॉइंट देखे तो यहां पर बहुत सारी बारीक रेखा है इस क्षेत्र में। ये बारीक रेखा है व्यक्ति के जीवन में एक रुकावट लाती है। जैसे कहीं आगे बढ़ना है तो ऐसा लगता है जैसे किसी ने जकड़ के रखा हो। ये अब शुरुआत में मैंने पाम इनसे मेरी कम्युनिकेशन हुई, उस समय ये इन रेखाओं पर मेरा ध्यान नहीं गया था, पर वीडियो बनाने बैठा तब इस इन रेखाओं पर ध्यान गया। ये हंड्रेड परसेंट ये रेखाएं व्यक्ति को बांध के रखती है और ये बहुत आसान उपाय है, मैं इनको दे दूंगा, बहुत आसानी से निकल जाती है और व्यक्ति फ्री महसूस करता है और जीवन में ऊंचाइयां चढ़ना चालू कर देता है। इनका शुक्र पर्वत काफ़ी अच्छा है, लग्जरियस लाइन भी है और बहुत सारे स्क्वायर बने हुए, तो प्रॉपर्टी के मामले में ये काफ़ी संपन्न रहेंगे, क्योंकि ये जो स्क्वायर है ये बहुत सारी प्रॉपर्टियां व्यक्ति को दिलाते हैं, बहुत सारे। यहाँ पर सूर्य पर देखिए, कोई स्ट्रॉन्ग साइन नहीं होने के बावजूद भी ये साइन बन चुकी प्रॉपर्टी की, यानी ईश्वर किस तरह से संकेत देता है देखो आप। और साथ में यहाँ पर बहुत सारे स्क्वायर इनको मिल गए। ये जब ये स्क्वायर रहते ये व्यक्ति की प्रॉपर्टियां शो करते, ये जीवन में बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टियां खरीदेंगे या निर्माण करेंगे, क्योंकि जब इस तरह से मल्टीपल स्टोरेज बिल्डिंग भी व्यक्ति बनाता है, जब इस तरह की साइन होती है तो।
कई मंजिला इमारत भी व्यक्ति अपने जीवन में निर्माण करता है। बहुत लोगों तो दो दो चार चार बहुमंजिला इमारत तैयार करते हैं जब इस तरह की साइन होती है तो। तो ये बहुत पॉजिटिव साइन है इनके हाथ में। और शुक्र पर्वत काफ़ी बलवान है, तो व्यक्ति खर्च भी अधिक करता है, लग्जरियस लाइफ जीता है, प्लस कमाता भी भरपूर है। तो सारी चीज़ें व्यक्ति के प्लस पॉइंट है, केवल माइनस पॉइंट है इस शुक्र पर्वत पर बारीक रेखा है। अब चलते हैं इनकी हृदय रेखा पर। हृदय रेखा देखे तो कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर सीधी चल रही है, इस तरह की हृदय रेखा। और यहाँ पर एक हल्की सी फ्लड लाइन भी बनी है। तो व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद कोई ना कोई खुशी के पल ढूंढता है। और गुरु पर्वत से जब शुरू होती है तो व्यक्ति विश्वासु किस्म का इंसान रहता है, किसके सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से देकर आएगा। प्लस थोड़ी सी कव ले रही है तो भावुक भी होते, भावनाओं में भी निर्णय लेते और सच्चे प्रेमी होते। और हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी है, कोई प्रॉब्लम नहीं, थोड़ी सी डार्क है तो हल्की सी झंझट मारिया व्यक्ति के जीवन में रहती है, पर बहुत ज़्यादा नहीं, इतनी भी डार्क नहीं है, थोड़ी सी डार्क है। अब इनकी माइंड लाइन भी देखिए आप, गुरु पर्वत से पूरी टच होकर इस तरह से ऊपर जा रही है। अब ये सरकारी मुलाजिम है, पर ये पाम एक बिजनेसमैन के जैसा है, सरकारी जॉब के जैसा हाथ नहीं है। क्यों? क्योंकि एक चौड़ाईपन है, मनी ट्रायंगल है, सब कुछ है। जब इस तरह से दोनों में गैप होता है तो व्यक्ति जिम्मेदारी उठाता है, जिम्मेदारी से भागता नहीं बचपन से। दूसरी खासियत होती है, व्यक्ति किसी की सुनता नहीं, अपने मन का, यानी मन की ही, मन में जो आया वही काम करता है, जिद्दी होते जब दोनों के बीच में गैप होता है। और ज़्यादातर बड़े बिजनेसमैनों के हाथ में इसी तरह का इतने डिस्टेंस पर दोनों रेखाएं निकलते देखिए। और गुरु पर्वत से शुरू हो रही है तो व्यक्ति बहुत महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। और पूरी माइंड लाइन थोड़ी सी मोटी है यहाँ तक, इस पार्ट तक, यानी जीवन के लगभग चौंतीस साल तक, इनकी वर्तमान आयु तक। उसके बाद ये रेखा पतली होते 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 आगे बढ़ रही है और काफ़ी बड़ी है। तो जीवन में पाँच मिनट भी फालतू समय कोई व्यस्त व्यस्त नहीं करते, कोई ना कोई नॉलेज लेने की कोशिश करते। और यहाँ तक ये संघर्ष करते दिख रहे, उसके बाद इनका संघर्ष फिफ्टी परसेंट कम हो जाएगा। इसके बाद ये रेखा काफ़ी लाइट होते होते आगे बढ़ती जा रही है।
जीवन रेखा भी काफ़ी सुंदर है, केवल एक रेखा हो सकता है ये शादी की रेखा हो, एक 26 साल के आसपास राहु रेखा काटते दिख रही है, बाकी रेखाएँ खाली आकर टच करती दिख रही है, क्रॉस नहीं कर रही है। अगर ये क्रॉस करे तो व्यक्ति के जीवन में डिस्टर्बेंस क्रिएट होता है, आर्थिक नुकसान जाता है। तो यहाँ पर ऐसी कोई प्रॉब्लम इनकी जीवन रेखा पर नहीं दिख रही है और जीवन रेखा थोड़ी सी मोटी है तो मोटापा शरीर में रहता होगा इनके। और यहाँ से ये सीधी चलकर धन रेखा को मिलकर ये पूरी जीवन रेखा यहाँ बन गई तो और ये चंद्र को टच कर गई। तो व्यक्ति 100% विदेश में सेटलमेंट के योग बनते, क्योंकि इनकी फेट लाइन ही पूरी सूर्य पर्वत की ओर जा रही है। अब चलते इनके फेट लाइन पर। हाँ, जीवन रेखा पर एक और बात बतानी रह गई। यहां पर देखिए जीवन रेखा पूरी डिस्टर्ब है, यानी 14 से लेके लगभग 21 साल तक जो पीरियड गया होगा इनके जीवन में वो काफी तकलीफदायक गया होगा। जब भी जीवन रेखा लाइट होती है, हल्की हो जाती है, तो व्यक्ति उस पीरियड में कोई ना कोई तकलीफ जीवन में उठाता है, यानी वो पीरियड उसका उत्तम नहीं रहता। संघर्ष के बहुत जगह पर साइन दिखते, जीवन रेखा पर दिखते, फेट लाइन पर दिखते, इवन माइंड लाइन पर भी दिखते, हृदय रेखा पर भी दिखते। तो यहाँ पर एक ये संघर्ष वाला पीरियड इनके जीवन में रहा होगा। 14 के आसपास से पामिस्ट्री एक दो साल प्लस माइनस, यहां से लेकर 21 साल तक काफी संघर्ष में इनका जीवन रहा होगा। अब फेट लाइन को देखें तो नॉन स्टॉप केतु पर्वत से ही शुरू होकर सीधी ऊपर चलकर इस तरह से जा रही है। तो नॉन स्टॉप कमाई के साधन बने रहते व्यक्ति के जीवन में। और इस रेखा को भी देखें तो ये यहां से पतली होकर सीधी चल रही है, तो यहां से लगभग इनके जीवन में इनकम का भी इजाफा हो जाएगा। और ये जो रेखा है ये हृदय रेखा से निकलकर काटेगी तो व्यक्ति को कोई ना कोई बहुत बड़ा परिवार के लिए इन्वेस्टमेंट होता है या कोई बिजनेस का इन्वेस्टमेंट होता है। और ये पीरियड होगा लगभग इनके उम्र का 41 या 42 के साल में। और अगर हृदय रेखा से नहीं निकलती होगी और ये कट करती होगी तो वहां पर आर्थिक नुकसान करेंगे ये 41 42 में।
क्योंकि इनकी हृदय रेखा जिस तरह की है, ये अगर अंदर से निकलकर इस तरह से चलती होगी तो बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट इनके जीवन में होगा उस पीरियड में। अगर ये बाहर से निकलती होगी, इस तरह से हृदय रेखा से बाहर से निकलती होगी तो इस पीरियड में ये अच्छा खासा आर्थिक नुकसान झेलेंगे और उसके बाद ये सीधी रेखा चलकर सीधी चल रही है और यहाँ से गई सीधी और यहाँ ऊपर। तो ओवरऑल देखा जाए तो इनके हाथ में केवल जो माइनस पॉइंट है वो खर्च का पैमाना है और दूसरा माइनस पॉइंट है ये बारीक रेखा है शुक्र की। और ये मोल है, अगर नाम खराब हो चुका होगा एक बार तो इसको भूल जाना चाहिए, पड़ा है कोई टेंशन नहीं। अगर नाम अभी तक खराब नहीं हुआ है तो फ्राइडे के दिन सफ़ेद वस्तुओं का दान इनको करना चाहिए, हर फ्राइडे के दिन गरीबों को। ये सिंपल सा उपाय है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों का जवाब इनको मिल गया होगा और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।